नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो में। अ, दोस्तों हमारा ये ssc का दूसरा वीडियो है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो आज एमटीएस के लिए जो एड्स पड़ी थी, एक्चुअली कल पड़ी थी सत्ताईस जून, यहाँ पर आप डेट देख सकते हैं नोटिस बोर्ड पे। तो इसमें मैं जैसे कि आपको कल के लेक्चर में बताया था, जब मैं सीजीएल के लिए जो वीडियो बनाया था कल का, तो उस वक्त उस वक्त मैंने आपको बताया था कि एमटीएस के लिए और सीएचएसएल के लिए भी एड्स वगैरह आती रहती है। तो अभी इसमें एमटीएस के लिए भी नॉन टेक्निकल बोलते हैं हम उसे, तो वो भी यहाँ पर एड्स आ चुकी है। तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे, तो इसमें क्या क्या है, कौन सी कौन सी पोस्ट हमें मिलेगी। तो फिलहाल के लिए अभी हम यहाँ पर बात करते हैं। आ, कल हमने जो है कंबाइन ग्रेजुएट यानी कि सीजीएल का देखा था, जिसमें जो जिन स्टूडेंट्स ने इस साल टी वाई की एग्ज़ाम दी है, बी ए बी कॉम की, वो सब स्टूडेंट्स में एलिजिबल है। आपका रिजल्ट जो है जुलाई अगस्त तक आ जाएगा। आ, तब तक के लिए आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। मैंने दो स्टूडेंट्स के फॉर्म भरे हैं, लेकिन उनका मैं वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि उनकी डिमांड ऐसी थी कि सर हमारा वीडियो मत बनाएगा, तो उसी वजह से मैंने उनको नहीं बनाया। तो उसमें मैं देखा कि एक स्टूडेंट I C M U का था और एक जो एक रेगुलर का था संत गाड़गे बाबा अमरावती यूनिवर्सिटी से। सो मैंने उन दोनों का ही फॉर्म भरा और दोनों भी अपेयरिंग में थे। अपेयरिंग मतलब जब मैं वहाँ पर फॉर्म भर रहा था तो सीजीएल के लिए जो है दोस्तों ग्रेजुएशन डालना बहुत ज़रूरी होता है। तो वहाँ पर आपको दो ऑप्शन आते हैं, एक ऑप्शन होता है वहाँ पर पास और दूसरा होता है अपेयरिंग। यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो आपको जो यहाँ पर रजिस्टर नाम का ऑप्शन मिलता है, जब आप लॉगिन रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो, तो यहाँ पर आपको जो है पूरी डिटेल भरनी होती है। आपको यहाँ पर आपका नाम डालना होता है, जो भी आपके दसवीं के मार्कशीट पर है वो डालना होता है, पासवर्ड क्रिएट करना होता है, आपका नेशनलिटी एड्रेस, आपका फाइनल एजुकेशन क्या है वो आपको यहाँ पर डालना होता है। दसवीं बारहवीं कॉमन है, सबको डालना होता है। और आपका ग्रेजुएशन होगा तो ग्रेजुएशन डाल सकते हैं। इसमें पीजी के डालने की कोई आवश्यकता है नहीं है, तो पीजी डा, ना, ना डाला तो ही अच्छा रहेगा, क्योंकि पीजी के लिए यहाँ पर कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि सीजीएल हाईएस्ट इसका जो क्या बोलते हैं उसको जो है वो हाईएस्ट इसमें, सो आपको यहाँ पर पीजी करने डालने की ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद आपको एक डिक्लेरेशन फॉर्म रहेगा, उसको आपको टिक करके जो है इसे सबमिट कर देना है। बहुत ही बेसिक प्रोसेस होता है, इसको आप कंटिन्यू करेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा। दो तीन स्टेप होती है, आपको ये फॉलो करनी होती है। इस प्रकार से आपको यहाँ पर जो है फॉलो करना है, आपका आधार नंबर वगैरह डाल के। उसके बाद आपको एक मेल आएगा कन्फर्मेशन मेल, जैसे आपका वेरीफाई हो जाएगा आप यहाँ पर क्लिक करके जो लॉगिन कर सकते हैं उस पासवर्ड को, और आपको ग्रेजुएशन मिलता है जो कि फाइव जीरो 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 से शुरुआत होती है, तो आपको मिल जाएगा, आप उसको लॉगिन कर सकते हैं। उसका जब लॉगिन करेंगे और जब फॉर्म के लिए अप्लाई करेंगे तब आपको जो वहाँ पर आपको ग्रेजुएशन डालना बहुत ज़रूरी होता है। तो वहाँ पर आपको दो ऑप्शन आते हैं, एक आता है पास और दूसरा आता है अपेयरिंग। तो आप वहाँ पर अपेयरिंग कर सकते हैं क्योंकि आपका रिजल्ट पेंडिंग है। अपेयरिंग में आपको जो है दोस्तों आपका रिजल्ट का जो आपका जो सीट नंबर रहेगा एग्जाम का वो आपको पूछा जाएगा, वो आपको डाल देना है वहाँ पे। वाई सी एम का डाल सकते हैं, आई जी कुछ शुरू होता है। और रेगुलर जो भी होंगे यूनिवर्सिटी वाले, जैसे कि संत गाड़गे बाबा वाला का था, मैंने डाला था वहाँ पर अमरावती यूनिवर्सिटी वाले का, और वहाँ पर आपको जो है आपके मार्क्स पूछे जाते हैं या फिर सी आपको पूछा जाता है, तो आप कैसे डालेंगे अगर रिजल्ट पेंडिंग है तो आपको क्या बोल वहाँ पर बोला गया है कि आपका जो फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर जो भी है उसका आप एवरेज एग्रीगेट डाल सकते हैं, उसका मान लो कि उसका जो है आप एवरेज डाल सकते हैं, ठीक है। आपका अगर C G P A seven point five है और फर्स्ट ईयर में सिक्स है तो आप जो वहाँ पर सिक्स पॉइंट फाइव डाल सकते हैं, या फिर थोड़ा बहुत अप डाउन हो सकता है तो चलेगा, क्योंकि आप अपीयरिंग में हैं। बाद में आपको जो है जब आपका रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद आपको जो फाइनल कंफर्मेशन के लिए आपको फिर से जो है करेक्शन विंडो ओपन हो जाएगी, उसमें आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और बाकी जो पास वाले स्टूडेंट्स हैं उनको जो है डॉक्यूमेंट अपलोड करनी होती है, स्कैन कॉपी वगैरह उसकी। पासिंग का तो मैंने अभी तक भरा नहीं है, लेकिन जो मैंने दोनों फॉर्म भरे तो सब अपीयरिंग में ही थे, तो कोई झंझट है ही नहीं है, आप आराम से भर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं है। अभी देखते हैं यहाँ पर जो नोटिस आई है नई, मल्टीटास्किंग जो नॉन टेक्निकल होता है उनके लिए जो स्टाफ और हवलदार के लिए होता है, C B I C and C B N. सबको सी बी आई सी वगैरह मालूम होना चाहिए, अगर मालूम नहीं तो आप उसका गूगल कर सकते हैं, ठीक है। तो सी बी आई सी का अगर आप यहाँ पर देखते हैं, ठीक है, आप, आप उसके बारे में जानकारी निकाल सकते हैं। और दूसरा है सी बी एन, इसमें ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स है वो एम टी एस में हवलदार के लिए ज़्यादा अप्लाई करते हैं, क्योंकि ये दसवीं आपका जो एच एस एस सी होता है उसके बेस पे ये एग्ज़ाम होता है। इसमें जो आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन की डेट है सत्ताईस जून से लेकर इकतीस जुलाई तक, मतलब यानी कि कल से शुरू हो चुका है ये, सत्ताईस जून से लेकर इकतीस जुलाई तक, यानी कि आपके पास जो है लगभग एक महीने का टाइम है। उसके बाद आपको जो है पेमेंट के लिए ऑनलाइन टाइम मिलता है इकतीस सात तक, यानी कि आपको जो है इकतीस जुलाई तक आपको जो फॉर्म भरना है। उसके बाद जो आपको पेमेंट के लिए एक दिन एक्स्ट्रा मिलता है, जैसे मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था, तो पेमेंट के लिए आपको एक्स्ट्रा दिन मिलता है, किसी का पेमेंट रह गया तो, क्योंकि क्या होता है कि ये साइट का सर्वर का ग्लिच रहता है तो आपको जो है वहाँ पर कुछ समस्या आ सकती है, इसके लिए आपको एक दिन बढ़ा के दिया जाता है। और date of window of application form correction and online payment of और ऑफ करेक्शन चार्जेस, ठीक है। और आपको एक करेक्शन विंडो भी होती है, क्योंकि क्या होता है ना कभी कभी साइबर कैफे पे आप फॉर्म भरते हैं या फिर खुद से फॉर्म भरते हैं तो आपसे छोटी मोटी गलती होती है, कभी मेल का फीमेल होता है, फीमेल का मेल होता है, ठीक है, ज़्यादा गड़बड़ करने की वजह से तो आपको जो है दो दिन टाइम दिया जाता है, तो सोलह और सत्रह को आपको टाइम मिलेगा करेक्शन के लिए। अब ये मत पूछना कि इसकी डेट बढ़ेगी क्या, ssc में 99.99% डेट बढ़ती नहीं है, जो है वही फाइनल है, उससे कम हो सकता है एक दिन, क्योंकि ऐसा होता है कभी-कभी समय से पहले ही वो फिलअप कर देते हैं, ठीक है, विंडोज़ क्लोज कर देते हैं। और कुछ रेयर केसेस में कभी-कभी जो है डेट बढ़ा सकती है, अगर कुछ दिक्कत हो गई तो उनके साइड से। तो ऐसा समझे आपकी आपको इसमें डेट बढ़ती नहीं है तो आपको जो है इकतीस सात के अंदर ही आपको जो है फॉर्म भर देना है। ऐसा नहीं कि आपको लास्ट दो दिन में आप फॉर्म भरेंगे, कृपया करके आप जो है प्रयास करें कि आप उससे पहले भर सकें, क्योंकि ताकि आपका भी टाइम बचे। Schedule of computer based examination जो है अक्टूबर नवंबर में हो जाएगी। और दोस्तों इसमें जो आपको एमटीएस में नॉन टेक्निकल में आपको जो है एक ही एग्जाम होती है और उसके बाद सीधा आपकी ज्वाइनिंग हो सकती है। कुछ रेयर केसेस में जो आपका छोटा मोटा इंटरव्यू हो सकता है या फिर कोई नॉर्मल टेस्ट वगैरह हो सकती है, जैसे एम एस I T जैसी, ठीक है, जैसे हम कंप्यूटर टेस्ट बोलते हैं। तो ऐसा समझिए कि आपको ये फाइनल एग्जाम होती है, इसके बाद आपको सीधा जॉब मिल जाता है। तो देखते हैं इसमें अभी आगे हमें क्या क्या सिलेबस है और क्या क्या हमें देखने को मिलता है।
इसमें दोस्तों multitasking non technical staff MTS बोलते हैं हम इसे। सो इसका जो हाईएस्ट क्वालिफिकेशन दोस्तों ssc होता है, तो जो भी स्टूडेंट्स दसवीं पास आउट है वो इसे अप्लाई कर सकते हैं। और हमारे देश में सबसे ज़्यादा पॉपुलर यही एग्जाम है और यही स्टूडेंट्स जो है देते रहते हैं। उसके बाद है C H S L. C G L बहुत कम लोग एग्जाम देते हैं और इसका वैकेंसीज भी बहुत कम रहता है। तो एम टी एस और सी एच एस एल बहुत लोग देते हैं, दसवीं और बारहवीं वाले। ये एग्जाम जो है एम टी एस की जो एग्जाम है ये सी एच एस एल वाले यानी कि बारहवीं वाले भी स्टूडेंट दे सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट जो है ग्रेजुएशन वाले भी इसको देते थे, ठीक है। इसमें जो आपको ग्रुप सी के और ग्रुप डी के लेवल की एग्जाम इसमें जो आपको पोस्ट मिलती रहती है, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पर देखते हैं नीचे, इसमें आपको पे लेवल जो है वो मैट्रिक्स सेवन पे कमीशन मिलता है आपको, जो सीपीसी होता है, ठीक है, सीपीएम या फिर सीपीसी होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं कि वेतन बोलते हैं, सातवां आठवां वेतन, तो इस प्रकार से होता है ये। तो इसमें लेवल वन से लेकर सेवन तक रहता है, ठीक है। तो अभी हम बात करेंगे आगे, ज़्यादा इसमें हम डीप में नहीं जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए देखो दोस्तों, वैकेंसी जो है एमटीएस के लिए जो मल्टीटास्किंग है उनके लिए चार हज़ार आठ सौ सत्तासी जो पोस्ट है, यानी कि लगभग ऐसे समझे कि आप जो है ये चार हज़ार नौ सौ पोस्ट है। और हवलदार के लिए जो इसमें तीन हज़ार चार सौ उनचालीस यानी कि साढ़े तीन हज़ार जो है हवलदार के लिए पोस्ट है, जो कि दोनों मिला के सी बी एन और सी बी आई सी दोनों मिला के। सो और ये है यहाँ पे, और आपको फॉर्म भरने की प्रोसेस उन्होंने यहाँ पर बता दी है। और रिजर्वेशन आपको दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पर मिल जाता है कि एस सी एस टी के लिए तो रिजर्वेशन है ही है, वो भी आप यहाँ पर मिल जाएगा। अभी यहाँ पर दोस्तों जो है मल्टीटास्किंग जो नॉन टेक्निकल स्टाफ है, सो उनके लिए आपको जो है जो बेंचमार्क करता है जो डिसेबल्ड पर्सन होते हैं उनके लिए, उसमें कई सारे टाइप होते हैं, B L V D H H O A वगैरह, और तो बहुत सारे होता है जो मतलब किसी को दिखता नहीं है, किसी को सुनाई नहीं देता, इस प्रकार से कुछ होते हैं यहाँ पर बहुत सारे हैं। सो उसके लिए जो आपको जो एक बार आपसे ध्यान से आपको पढ़ना है, क्योंकि इसमें जो है हवलदार के लिए तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। सो इसमें मेडिकल वगैरह हो सकता है, तो बाकी जो भी एम टी एस है उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। और हवलदार के लिए भी दोस्तों यहाँ पर कुछ रेयर केसेस होती है, जैसे यहाँ पर देखिए आपको एम टी एस के लिए दोस्तों जो है बहुत सारे यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलते हैं अप्लाई करने के लिए, कौन से हैं डिसेबिलिटी वाले। लेकिन हवलदार के लिए आपको जो यहाँ पर कुछ एच एच होता है, एच एच यानी कि ये सुनने के लिए होता है, आई थिंक ये इसमें जिसको कम सुनाई देता है या फिर सुनाई नहीं देता, सो उनके लिए ये ऑप्शन आता है, तो वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे हैं, सो इस पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा। और सबसे पहली बात तो ये है दोस्तों, ये सिर्फ खाली तीन ही जो हमारे जो देश है, क्या बोलते हैं हम उसे, कंट्री है, उसके लोग इसे अप्लाई कर सकते हैं। इंडिया, नेपाल और भूटान, तीनों ही कंट्री के लोग जो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद कुछ माइग्रेटेड वाला भी है, तो भाई इससे हम दूर ही रहेंगे, कुछ हम कम ज़्यादा बोल जाए तो बवाल मच जाएगा, ठीक है, तो उससे हम बात ही नहीं करते। बाकी एज लिमिट का हम यहाँ पर बात करेंगे दोस्तों, जैसे कि कल के इसमें हमने आपको बताया था सी यहाँ पर जो है आपको अठारह से पच्चीस साल का यहाँ पर रहता है, तो दो अगस्त नाइनटीन नाइन्टी से ऊपर दो हज़ार छः तक आपको जो है एम टी एस के लिए अप्लाई है दसवीं वाले स्टूडेंट्स, ठीक है, यानी कि उसमें आप भी आते हैं सी एच एस एल वाले। और दूसरा जो है यहाँ पर अठारह से सत्ताईस साल के लिए जो है वो नाइनटीन नाइन्टी सेवन के ऊपर, यानी कि दो साल का डिफरेंस है। और इसमें जो आपकी आयु जो है वो पच्चीस या सत्ताईस ही होनी चाहिए।
ठीक है। हवलदार के लिए आपको सत्ताईस साल की लिमिट है और एमटीएस के लिए पच्चीस साल की है। सो पच्चीस साल की जो लगभग जो है बहुत सारे स्टूडेंट्स की जो एज है निकल चुकी है पच्चीस साल, और कुछ सत्ताईस साल वाले हैं, अपेयरिंग वाले हैं या फिर छब्बीस पूरे हुए, वो भी स्टूडेंट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं एमटीएस के हवलदार के लिए, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों हम एज रिलैक्सेशन की बात करेंगे। एस सी एस टी के लिए पाँच साल का समय मिलता है और ओबीसी के लिए तीन साल का मिलता है। और अगर आप अपंग यानी कि क्या बोलते हैं उसको, जैसे हमने यहाँ पर हैंडीकैप अगर है तो आपको दस साल का मिलता है, ठीक है। और ओबीसी होंगे तो तेरह साल का मिलता है और एस सी एस टी होंगे तो आपको पंद्रह साल का मिलता है और एक्स सर्विसमैन होगा तो उनको तीन साल का मिलता है, ठीक है। अभी एज रिलैक्सेशन क्या होता है, कल मुझे कुछ स्टूडेंट्स ने पूछा था, तो उसमें एक बात ऐसे समझिए दोस्तों, देखिए यहाँ पर अभी देखिए हवलदार के लिए लिमिट कितना है, अठारह से सत्ताईस साल का, और एमटीएस के लिए कितना है, अठारह से पच्चीस साल का। सो ऐसा समझिए कि किसी स्टूडेंट्स को जो है एमटीएस एग्जाम देनी है तो और उसकी उम्र जो है अभी छब्बीस साल हो गई, तो भाई यहाँ पर जो है टाइम तो निकल गया, एक साल ज़्यादा होगा इसको। सो अगर वो बंदा अगर एस सी एस टी में आता है तो उसको पाँच साल का समय मिलता है, यानी कि पच्चीस प्लस पाँच यानी कि तीस साल तक वो ये एग्जाम दे सकता है, ठीक है। लेकिन उसको कुछ टर्म्स कंडीशन फॉलो करनी होगी। अगर ओबीसी में है तो उसको तीन साल का समय मिलता है, मतलब वो पच्चीस से अट्ठाईस साल तक जो है एग्जाम दे सकता है। और कुछ अगर अपंग वगैरह है, डिसेबिलिटी वाले हैं, तो उनको जो है पंद्रह साल, तेरह साल, दस साल तक जो है टाइम मिलता है ओबीसी के लिए। और एक सर्विसमैन जो है, एक सर्विसमैन कोई भी हो सकता है, किसी भी कास्ट का हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर वो एक सर्विसमैन है तो उसको तीन साल का गैप मिलता है, ठीक है। ओबीसी के लिए नॉर्मली तीन साल का मिलता है, तो सत्ताईस साल वाले को तीस साल का मिलेगा, पच्चीस वाले को अट्ठाईस साल का मिलेगा, इस प्रकार से होता है। बाकी हम डिटेल में आगे बात करेंगे ही यहाँ पर, ठीक है। बाकी हम नीचे नहीं देखेंगे, बाकी हम यहाँ पर देखते हैं अगला। अभी इसमें कुछ पैरा वगैरह दिए होते हैं, उसको भी आपको पढ़ना है, ठीक है। और नीचे जाएंगे हम यहाँ पर, इसमें पोस्ट वगैरह कौन सी क्या है ज़्यादा डिटेल में दिया नहीं है, खाली बस एमटीएस है जो ऑफिस वर्क वगैरह रहता है, छोटा मोटा सफाई वाला वगैरह, इस प्रकार से कुछ जॉब होते हैं उसमें। और बाकी हवलदार वगैरह होते हैं, ठीक है, C B S C B C वगैरह इसमें। सो नीचे देखते हैं, अभी इसमें कुछ है ही नहीं है, आपको बस यहाँ पर कुछ बता दिया है। यहाँ पर पारा eight point one, eight point two आपको यहाँ पर पढ़ लेना चाहिए। इसमें जो है एग्जाम फॉर्म भरते हुए आपको एक पूछा जाता है, आपको अगर स्क्राइब की ज़रूरत है तो आप उससे अप्लाई कर सकते हैं, अगर कोई हैंडीकैप वाला बंदा है तो उसे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये पढ़ना चाहिए, किसी को लेकर लिखना नहीं आता, किसी का हाथ वगैरह नहीं है तो उसके लिए जो है आपको स्क्राइब की ज़रूरत पड़ सकती है। सो आगे देखते हैं अभी यहाँ पर और कौन सा डिटेल इसमें जो इंपॉर्टेंस है आपको बताने के लिए। अभी ज़्यादा तो कुछ इसमें है ही नहीं है, बाकी बस आपको जैसे मैंने आपको बताया था इसमें सौ रुपये फ़ी होती है सबके लिए। और जो हैंडीकैप होते हैं, ठीक है, डिसेबिलिटी वाले जो होते हैं या फिर एस सी एस टी के जो स्टूडेंट्स होते हैं, उनको फ़ीस नहीं होती है, वो फ्री में अप्लाई कर सकते हैं। और मल्टी पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। आप चाहे तो एम टी एस के लिए अप्लाई कर सकते हैं, हवलदार के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। जितना बार आप अप्लाई करेंगे उतना बार आपको जो है यहाँ पर फीस देना पड़ेगा, ठीक है। The commission will levy uniform correction charge two hundred rupees for marking correction and resubmitting modified correction application. अरे भाई ये किस लिए है, जाने दो, इसमें कोई टेंशन नहीं है। अच्छा, जेंडर कैटेगरी के लिए कुछ अगर गड़बड़ हो गया तो।
ठीक है, कोई टेंशन नहीं है। और बाकी अपन देखते हैं हमारा जो एग्जाम सेंटर है वो इस प्रकार से आता है, सेंट्रल रीजन में आता है, ईस्टर्न रीजन में आता है और कर्नाटका केरला रीजन में आता है, उसके बाद मध्य प्रदेश रीजन में आता है, नॉर्थ ईस्टर्न में आता है, नॉर्थ रीजन में आता है और नीचे यहाँ पर नॉर्थ वेस्टर्न सब रीजन, उसके बाद ये साउथ रीजन और उसके बाद ये वेस्टर्न रीजन। वेस्टर्न रीजन में मैं खुद आता हूँ भाई औरंगाबाद से, यहाँ पर औरंगाबाद का सेंटर है। और कोल्हापुर, नागपुर, पुणे, नागपुर, पुणे, नासिक को भी इसमें ऐड कर दिया गया है। सूरत, अहमदाबाद, पणजी, गांधीनगर, अरे बाप रे गुजरात वाले भी आ गए इधर। ठीक है, सो आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अभी जिसको अप्लाई करने हैं इसमें दस से बारह वाले स्टूडेंट्स ही अप्लाई करें यार, मतलब ट्रैफिक कम रहेगा और उनका भी हो जाएगा। सीजीएल वाले अप्लाई मत कीजिएगा, सीजीएल के लिए अलग से वैकेंसीज ओपन हो चुकी है। ठीक है, लगभग अगर यहाँ पर बात करेंगे आप ये चार हज़ार नौ सौ और तीन हज़ार चार सौ लगभग जो है आपको यहाँ पर आठ हज़ार के आसपास वैकेंसीज ओपन हो चुकी हैं। सो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, so best of luck guys, मिलते हैं अगले लेक्चर में। जय हिंद, जय भारत।